प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम Ank Jagat कक्षा चार कार्यपुस्तिका के दिवस सैंतीस के अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न है, नीचे दी गई संख्याओं को शब्दों में लिखिए तथा उनके अंकों और स्थानीय मान को निम्न तालिका में लिखिए। तो यहाँ पर आपको तालिका दे रखी है। अब सबसे पहले तो आप समझ लीजिए एक सवाल को करना कैसे है। देखिए, ये संख्या दे रखी है दो लाख चौदह हज़ार पाँच सौ छत्तीस। इसको शब्दों में लिखना है इस कॉलम में। इसके बाद ये वाली जो लाइन है ये स्थानीय मान की है। यहाँ पर इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख ये शब्द लिखे हैं। तो जो इसमें अंक में इकाई है, दहाई है, सैकड़ा है, उनको इस टेबल में भरना है। पहले तो आप यहाँ पर ये देखिए, जहाँ पर ये अंक लिखा है इस अंक के आगे ये सभी अंक लिख देने हैं। इसके बाद क्या करना है, स्थानीय मान को इस तरफ से लिखना है इस टेबल में। अब सबसे पहले देखिए छः को। अब हमारा जो छः है ये हमने अंक लिख दिए हैं इसमें। अब यहाँ पर देखिए इकाई है, उसमें छः से छः में गुणा हो जाएगी एक से, छः में एक से गुणा करेंगे तो छः आएगा। इसके बाद दहाई में दस से गुणा करनी है तो तीन, तीन दहाई तीस हो जाएंगे। इसके बाद पाँच की गुणा सैकड़े में करनी है सौ में तो पाँच सौ आएगा, सौ। अब इसके बाद चार की गुणा एक हज़ार में करेंगे तो चार हज़ार, एक की गुणा दस हज़ार में करेंगे तो दस हज़ार, दो की गुणा एक लाख में करेंगे तो दो लाख। इस तरह से ये स्थानीय मान होगा। ऐसे ही एक सवाल और देखिए, इसको देखिए, यहाँ पर ये संख्या लिख रखी है तीन लाख दो सौ छप्पन, तीन लाख दो सौ छप्पन। अब सबसे पहले तो क्या करना है, इसके अंकों को इस टेबल में ऐसे भर दीजिए। तीन लाख दो सौ छप्पन ये अंक लिख दिए हमने। अब करना क्या है, हमें पता है कि इकाई में एक से गुणा करनी है। अब इस छः की जब हम एक से गुणा करेंगे तो छः आएगा। दहाई में दस से गुणा करनी है यहाँ पर तो पाँच की गुणा दस में करेंगे तो पचास आएगा। दो की गुणा सौ में करेंगे दो सौ, जीरो की गुणा एक हज़ार में करेंगे जीरो ही आएगा। फिर इस जीरो की गुणा दस हज़ार में करेंगे तो दस हज़ार में करेंगे तो जीरो आएगा। और तीन की गुणा एक लाख में करेंगे तो तीन लाख आएगा, तीन लाख आएगा। इस तरह से आप इसको पूरा करेंगे। ऐसे ही ये सभी सवाल आपको पूरे करने हैं। हमने इनको शब्दों में, अंकों में जिस तरह से ये यहाँ पर लिखा है आप यहाँ से देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं प्यारे बच्चों हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। इस प्रश्न में हमें क्या करना है, जीरो से नौ तक के अंक कार्ड में से कोई भी सात अंक कार्ड का प्रयोग करके सात अंकीय एक संख्या बनाइए। हमने जीरो से लेकर के जो नौ तक के संख्या कार्ड है उनमें एक से लेकर के सात तक के संख्या कार्ड लिए। अब ये सात अंकों की एक संख्या हमने लिख दी है यहाँ पर। अब आपको क्या करना है, इस संख्या को शब्दों में लिखना है। तो शब्दों में क्या लिखेंगे, छिहत्तर लाख चौवन हज़ार तीन सौ इक्कीस, छिहत्तर लाख चौवन हज़ार तीन सौ इक्कीस ये हमने लिख दी। प्राप्त संख्या के प्रत्येक अंक का स्थानीय मान लिखिए। अब देखिए इकाई पर हमें पता है एक से गुणा करनी है, दहाई पर दस से, सैकड़े में सौ से, हज़ार में एक हज़ार से, दस हज़ार में दस हज़ार से, लाख में एक लाख से और दस लाख में दस लाख से गुणा करनी है। तो सीधी सी बात है, ये सात का स्थानीय मान सत्तर लाख होगा, छः का स्थानीय मान छः लाख होगा, ये बीच में कोमा लगाए हैं हमने। पाँच का स्थानीय मान पाँच, ये पचास हज़ार हो जाएगा। इसके बाद इस चार का स्थानीय मान चार हज़ार है, तीन का तीन सौ, दो का बीस है और एक का एक ही रहेगा। ये इनके स्थानीय मान हैं। तो इस तरह से प्यारे बच्चों आप ये दिवस सैंतीस की जो वर्कशीट है इसके सवालों को हल करेंगे। अगर आपको कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।